बकनीरा मेरी लगी पड़ी है, कुछ है पानी में।
भागो।
दोस्तों, आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास होने वाली है, क्योंकि आज हम टॉप 10 ऐसे Hollywood movies के बारे में बात करने वाले हैं, जिसमें आपको भरपूर एडवेंचर एवं एक्शन देखने को मिलने वाली है। इनमें से कुछ मूवी के स्टोरी एवं उसमें दिखाए गए थ्रिलर आपको बहुत पसंद आने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस धमाकेदार वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और आपको इसी तरह के Hollywood movies देखना पसंद है तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए ताकि आपको हमेशा ऐसे ही धमाकेदार वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलती रहे।
Washington disagrees.
Washington is wrong.
List का पहला मूवी है रिट्रीब्यूशन। ये 2023 में रिलीज हुई एक एक्शन थ्रिलर मूवी है। इस मूवी के अंदर हमें कहानी दिखाई जाती है मैट नाम के एक फादर की, जो रोज की तरह अपने बच्चों को स्कूल छोड़ने के लिए जाता है। लेकिन इसी बीच कहानी में ट्विस्ट तो तब आता है जब बीच रास्ते में जाने के बाद मैट को एक अनजान व्यक्ति का कॉल आता है, जो उसे बताता है कि उसकी गाड़ी के अंदर एक बहुत ही खतरनाक बम रखा हुआ है और अगर मैट ने उस आदमी की बात नहीं मानी तो वो बम वहीं पे फट जाएगा। पहले तो मैट को यह सब मजाक लग रहा था, इसलिए वो अपनी गाड़ी को चेक करता है। वो देखता है कि उसकी गाड़ी के अंदर सही में एक बम रखा हुआ है और इसी वजह से वो अपने आप को और अपने बच्चों को बचाने के लिए उस अनजान आदमी की बात को मानने के लिए रेडी हो जाता है। लेकिन इसी बीच बहुत सारे पुलिस वाले भी मैट के पीछे पड़ जाते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि कहीं ना कहीं मैट ने अपने ही बच्चों को किडनैप किया है। इससे आगे मूवी की कहानी में जो कुछ भी इंटरेस्टिंग चीजें होती है और आखिर वो अननोन पर्सन कौन है और आखिर मैट के साथ ये सब क्यों कर रहा है, वो सब जानने के लिए आपको इस मूवी को देखना पड़ेगा। और ये मूवी आपको हिंदी में भी मिल जाएगी। लिस्ट का दूसरा मूवी है लास्ट नाइट्स।
This man is a cancer. And the only proper thing to do.
ये 2015 में रिलीज हुई एक एक्शन एडवेंचर मूवी है। इस मूवी के अंदर हमें कहानी दिखाई जाती है रेडर नाम के एक आदमी की, जो एक छोटे से साम्राज्य का मालिक है। अब ऐसे में एक दिन रेडर को पता चलता है एक बहुत ही ब्रूटल राजा के बारे में, जो कि उसके साम्राज्य के ऊपर अपनी हुकूमत चलाना चाहता है। लेकिन रेडर उसकी बात को मानने से इनकार कर देता है, जिसकी वजह से इन दोनों के बीच में एक बहुत बड़ी जंग का ऐलान हो जाता है। रेडर के पास इतनी ज्यादा फौज भी नहीं है और सामने इतने बड़े लाखों की सेना खड़ी है, तो आखिर वो इतने सारे लोगों का सामना कैसे करेगा और आखिर क्या वो इस जंग को जीत पाता है या फिर नहीं, जानने के लिए आपको इस मूवी को देखना पड़ेगा। मैंने सिर्फ आपको मूवी की बेसिक सी स्टोरी बताई है। असल में मूवी के अंदर आपको काफी कमाल की एवं ट्विस्ट भरी स्टोरी देखने को मिलेगी। लिस्ट का तीसरा मूवी है द बॉय। ये 2016 में रिलीज हुई एक हॉरर मिस्ट्री मूवी है। इस मूवी के अंदर में कहानी दिखाई जाती है क्रेटा नाम की एक लड़की की, जिसे शहर के सबसे अमीर फैमिली के अंदर एक जॉब के लिए बुलाया जाता है। क्रेटा को इस अमीर फैमिली ने यहाँ पे अपने इकलौते बेटे को संभालने के लिए बुलाया था ताकि वो उसका ख्याल रख सके। लेकिन कहानी में ट्विस्ट तो तब आता है जब क्रेटा को पता चलता है कि असल में उस अमीर फैमिली का कोई लड़का ही नहीं है, बल्कि वो एक छोटी सी डॉल है जिसे वो लोग अपना बेटा मानते हैं और उसी का ख्याल रखने के लिए क्रेटा को यहाँ पे बुलाया गया है। अब ऐसे में क्रेटा को इस काम के बदले बहुत सारे पैसे मिल रहे होते हैं, जिसकी वजह से वो इस काम को करने के लिए रेडी हो जाती है। लेकिन धीरे धीरे करके क्रेटा के साथ बहुत ही अजीब तरह की मिस्टीरियस चीजें होने लगती हैं। आखिर इस अमीर फैमिली के साथ क्या होता है और आखिर क्यों ये लोग एक डॉल को अपना बेटा मान रहे हैं, वह सब कहानी जानने के लिए आपको इस मूवी को देखना पड़ेगा। अगर आपको इस तरह की डार्क मिस्टीरियस मूवी देखना पसंद है तब आप इसे वन टाइम जरूर देख सकते हैं। लिस्ट का चौथा मूवी है बर्ड फ्लू इन अमेरिका। ये 2006 में रिलीज हुई एक हॉरर साईफाई मूवी है। इस मूवी के अंदर हमें कहानी दिखाई जाती है अमेरिका की, जहां पे अचानक से कुछ बर्ड के अंदर बहुत ही खतरनाक वायरस फैल जाता है, जिसकी वजह से वो बहुत ज्यादा हाइपर हो जाते हैं। इसमें बहुत सारे लोगों की जान भी चली जाती है। तो आखिर ये वायरस कहां से फैला और आगे मूवी में जो कुछ भी इंटरेस्टिंग चीजें होने वाली है वो सब जानने के लिए आपको इस मूवी को देखना पड़ेगा। लिस्ट की पांचवी मूवी है द नाइट क्रू। ये 2015 में रिलीज हुई एक एक्शन थ्रिलर मूवी है। इस मूवी के अंदर हमें कहानी दिखाई जाती है मिया नाम की एक लड़की की, जिसके पीछे कुछ खतरनाक लोग पड़े हुए हैं उसे मारने के लिए। अब इसी बीच हमें कहानी दिखाई जाती है कुछ बाउंटी हंटर्स की, जो मिया को बचाने के लिए चले जाते हैं और वो लोग मिया को बचा भी लेते हैं। लेकिन कहानी में ट्विस्ट तो तब आता है जब वो लोग मिया को अपने घर ले जाते हैं, लेकिन बीच रास्ते में ही मिया वहां से गायब हो जाती है, जिसके बाद ये लोग निकल जाते हैं मिया को ढूंढने के लिए। आखिर मिया वहां से अचानक कैसे गायब हो गई और आखिर ये हंटर्स मिया को क्यों बचाना चाहते हैं और आखिर वो लोग कौन है जो कि मिया को मारना चाहते हैं, वह सब कहानी जानने के लिए आपको इस मूवी को देखना पड़ेगा। मूवी काफी सारे ट्विस्ट से भरपूर है, आपको जरूर पसंद आने वाला है। लिस्ट की छठी मूवी है अलाइव। ये 2020 में रिलीज हुई एक हॉरर एक्शन मूवी है। इस मूवी के अंदर कहानी दिखाई जाती है जुहू नाम के एक लड़के की, जो कि एक गेमर है और वो पूरा दिन अपने रूम में बैठ के गेम्स वगैरह खेलता रहता है। अब ऐसे में वह अपने रूम से बाहर निकलकर देखता है। वो देखता है कि शहर के चारों तरफ तबाही का माहौल फैल चुका है, क्योंकि वहां पे एक बहुत ही खतरनाक ज़ॉम्बी वायरस फैल चुका है, जिसकी वजह से सारे लोग इफेक्टेड हो चुके हैं। और जुहू एक बड़ी सी बिल्डिंग में रहता है और नीचे चारों तरफ ज़ॉम्बी फैले हुए हैं। ऐसे में वो अपने आप को उन ज़ॉम्बी से कैसे बचाएगा और आखिर क्या वो यहाँ से बच के निकल पाता है या फिर नहीं, सब कुछ कहानी जानने के लिए आपको इस मूवी को देखना पड़ेगा। ये एक कोरियन मूवी होने वाली है। आपको तो पता ही होगा कि कोरियन ज़ॉम्बी मूवी कितनी कमाल की होती है। लिस्ट की सातवीं मूवी है मिडवे।
He was right to be scared.
ये 2019 में रिलीज हुई एक बहुत ही कमाल की एक्शन वॉर मूवी है। इस मूवी के अंदर हमें कहानी दिखाई जाती है सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम की, जहां पे जापान अमेरिका के एक बहुत बड़े हिस्से के ऊपर अटैक कर देता है, जिसकी वजह से अमेरिका को बहुत ज्यादा नुकसान हो जाता है। इस अटैक के बाद ही अमेरिका सेकेंड वर्ल्ड वॉर के अंदर कूद पड़ता है। मूवी के अंदर काफी सारी प्लानिंग की जाती है। इस बीच जबरदस्त एक्शन और धमाकेदार सीन्स भी मूवी में देखने को मिलने वाले हैं। अगर आपने हिस्ट्री पढ़ी है तो आपको पता होगा कि मिडवे की फाइट क्या थी, और अगर आपको इसके बारे में नहीं पता तो आपको इस मूवी को देखने में और भी ज्यादा मजा आएगा। यकीन करो मूवी काफी कमाल की होने वाली है। और हाँ, इससे पहले कि आप इस मूवी को देखो, मैं आपको पहले ही बता दूं, ये मूवी एक सच्ची घटना के ऊपर आधारित है। लिस्ट की आठवीं मूवी है फ्लिंच। ये 2000 21 में रिलीज हुई एक क्राइम थ्रिलर मूवी है। इस मूवी के अंदर हमें कहानी दिखाई जाती है एक हिटमैन की, जो कि पैसे लेके लोगों को मारने का काम करता है। एक दिन इस हिटमैन को एक आदमी को मारने का काम दिया जाता है, जिसके बाद ये हिटमैन उस आदमी को मार देता है। लेकिन कहानी में ट्विस्ट तो तब आता है जब इसी बीच मिया नाम की लड़की उस हिटमैन को मर्डर करते हुए देख लेती है, जिसके बाद ये हिटमैन मिया को किडनैप कर लेता है ताकि मिया किसी को भी इसके बारे में ना बताए। लेकिन कहानी में एक और ट्विस्ट आ जाता है जब धीरे धीरे करके हिटमैन को मिया से ही प्यार होने लगता है। मूवी ट्विस्ट एंड टर्न से भरपूर है। आपको ये मूवी एक बार जरूर देखना चाहिए और इस मूवी का लास्ट सीन तो आप कभी भी मिस नहीं करना चाहोगे। लिस्ट के नंबर नाइन पर मूवी है हिटमैन एजेंट 47। ये 2015 में रिलीज हुई एक एक्शन थ्रिलर मूवी है। इस मूवी के अंदर हमें कहानी दिखाई जाती है 47 नाम के एक क्लोन की, जिसे बेसिकली इंसानों के डीएनए से बनाया गया है। अब ये क्लोन कोई नॉर्मल क्लोन नहीं है, ये बहुत ही ज्यादा पावरफुल है और इसे इसलिए बनाया गया है ताकि ये बड़े बड़े मिशंस को पूरा कर सके। ये एक एआई रोबोट है जो इंसानों से बहुत ज्यादा पावरफुल है। अब इसे एक नया मिशन दिया जाता है, एक लड़की को ढूंढ के उसे बचाने का, जिसके बाद ये क्लोन निकल जाता है उस लड़की को बचाने के लिए। अब आगे कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक्शन थ्रिलर से भरपूर है। इसके अंदर नॉन स्टॉप एक्शन देखने को मिलेगा, जिसे जानने के लिए आपको ये मूवी देखना ही पड़ेगा। दोस्तों, हम आ चुके हैं लिस्ट के दसवें नंबर के मूवी के पास। अगर आपने वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। नंबर दस पर आपको एक बहुत ही कमाल की साईफाई मूवी देखने को मिलने वाली है, जिसका नाम है पैसेंजर्स।
कुछ तो होने वाला है। कुछ बहुत भयानक।
ये 2016 में रिलीज हुई एक एक्शन साईफाई मूवी है। इस मूवी के अंदर हमें कहानी दिखाई जाती है एक स्पेस क्रू की, जिन्हें लाइफ की तलाश में एक नए प्लेनेट के ऊपर भेजा जाता है, जहां पे पहुंचने के लिए इन्हें लगभग 400 से भी ज्यादा साल लगने वाले हैं। अब इसी बीच हमें कहानी दिखाई जाती है जिम नाम के एक इंजीनियर की, जिसके स्लीपिंग चैम्बर में कुछ प्रॉब्लम आने की वजह से वो बीच रास्ते में ही जाग जाता है और अभी तक उसे अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए 400 साल लगने वाला है। यानी कि अगर वो वापस से अपने स्लीपिंग चैम्बर के अंदर नहीं गया तो वो यहीं पे फंस के मारा जाएगा। अब उस इंजीनियर के साथ क्या क्या होता है और उसके साथ कोई और भी होता है, जिसकी वजह से कहानी एक अलग ही मोड़ ले लेती है, और क्या वह इंजीनियर अपने मंजिल तक पहुंच पाता है या नहीं, ये सब जानने के लिए आपको पूरी मूवी देखनी पड़ेगी। अगर आपको साइंस फिक्शन मूवी देखने में मजा आता है तब तो आपको ये मूवी जरूर देखनी चाहिए। इसी के साथ आज की इस वीडियो को एंड करते हैं। comment में जरूर बताएं कि आप कौन सी मूवी देखने वाले हैं और आगे आपको किस टाइप की मूवी की लिस्ट चाहिए वह भी बता सकते हैं। चलिए मिलते हैं किसी और धमाकेदार वीडियो के साथ।